Hey, welcome back to KNOWLEDGE SOUP UPSC। मैं हूं आयुष और हम यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं Indian Polity. ये कोर्स सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी करने वाले एस्पिरेंट्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, खास करके जो UPSC की प्रिपरेशन कर रहे हैं। तो लास्ट क्लास में हमने देखा था up to charter act, charter act of 1853 तक हमने ऑलरेडी कवर कर लिया। अब आज से हम लोग शुरू करेंगे the Crown Rule, जो कि 1858 से 1947 हमारी आज़ादी तक चलता है। उसको हम लोग यहाँ से देखेंगे और कैसे कैसे डेवलपमेंट्स आई उन सारी चीज़ों में, उन उन सभी चीज़ों को हम लोग कवर करेंगे point by point. All right, then now let's get started. हाँ, तो Crown Rule आता है जो 1858 से शुरू होता है और first Government of India Act 1858 लाई जाती है। ये क्यों लाई जाती है ये मैंने previous lecture में बताया था। आफ्टर the revolt of 1857, आज़ादी का जो पहला हमारा इंडिपेंडेंस के लिए जो लड़ाई लड़ी गई थी 1857 में, उसके बाद से जो ये नीड फील की गई और क्या किया गया, Government of India Act 1858 लेकर के आया गया और जो जितने भी पावर्स थे कंपनी के पास, ईस्ट इंडिया कंपनी के पास, वो सारी ख़त्म कर दी गई और सब कुछ ट्रांसफ़र कर दिया गया ब्रिटिश Crown को। ब्रिटिश Crown को क्या क्या ट्रांसफ़र किया गया, सारे पावर्स जो भी गवर्नमेंट के पास थी, जो टेरिटरीज कंपनी के कंपनी के पास थी और जो रेवेन्यूज़ उनके पास थे, वो सब कुछ जो है ब्रिटिश Crown में वेस्ट कर दिया गया, उसको ट्रांसफ़र कर दिया गया। उसके बाद जो ये एक्ट आता है, इसको कहा गया कि ये act for the good government of India है। Government of India Act जो लाया गया 1858 का, इसको कहा गया कि ये act for the good government of India है और ईस्ट इंडिया कंपनी को कम्प्लीटली अबॉलिश कर दिया गया। ऑल राइट, then इसके कुछ फीचर्स थे जो हम लोग यहाँ पे अभी पढ़ेंगे। उनमें से जो इम्पोर्टेंट फीचर्स थे उनमें से एक है कि एक प्रोविज़न लाया गया कि अब से after this act now India will be governed by and in the name of her majesty. Her majesty का मतलब that queen of England, her majesty का मतलब queen of England, the crown. Okay, so India will be governed by her majesty और the crown. All right, then next point है क्या आया इसमें कि गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया जो थे उनका डेजिग्नेशन चेंज करके उनको बना दिया गया वाइस रॉय ऑफ इंडिया। उनको vice roy of India India बना दिया गया। ये डायरेक्ट रिप्रेजेंटेटिव थे Crown के इंडिया में, ये डायरेक्ट रिप्रेजेंटेटिव थे कहाँ के, किसके, Crown के। तो first vice roy of India किनको बनाया गया, लॉर्ड कैनिंग को। ये इंपॉर्टेंट है।
लॉर्ड कैनिंग को first viceroy of India बनाया गया। और जो वाइस रॉय ऑफ इंडिया थे उनमें ही सारी पावर्स दे दे दी गई जो भी गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया के पास थी, वो सारी ट्रांसफ़र हो गई अब वाइस रॉय ऑफ इंडिया के अंडर में। देन इस एक्ट के through system of double government end हो गया, जो हमने प्रीवियस लेक्चर्स में देखा था। वो अगर आपको सिस्टम ऑफ डबल गवर्नमेंट नहीं पता तो आप मेरे previous lecture को देखिए, उसमें मैंने बता रखा है कि सिस्टम ऑफ डबल गवर्नमेंट क्या था। ऑल राइट, तो इस सिस्टम को ख़त्म कर दिया गया और एक नया पोस्ट क्रिएट किया गया। वो क्या था, एक नई ऑफिस बनाई गई, सेक्रेटरी ऑफ स्टेट की एक नई ऑफिस बनाई गई और इनको सारी अथॉरिटीज़ दे दी गई और कंट्रोल दे दिया गया इंडियन एडमिनिस्ट्रेशन का। इंडियन एडमिनिस्ट्रेशन का सारा कंट्रोल और अथॉरिटी किसके अंडर में चला गया, सेक्रेटरी ऑफ स्टेट के अंडर में चला जाता है। उसके बाद क्या होता है कि जो सारा सारी पावर्स सेक्रेटरी ऑफ स्टेट में जाती हैं, तो वो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट जो होता है वो एक मेंबर होता है ब्रिटिश कैबिनेट का, जो कि अपने ब्रिटिश पार्लियामेंट के को ही रिस्पॉन्सिबल होता है ultimately. Okay, not responsible to any Indian citizens और Indians, he was only responsible to the British Parliament. Whatever the decisions he will be taking will be responsible to the British Parliament. All right, then एक काउंसिल ऑफ इंडिया बनाई जाती है इस एक्ट के अंडर। काउंसिल ऑफ इंडिया को इस्टेब्लिश किया गया जो 15 मेंबर्स का था। इनका काम था असिस्ट करना। किसको असिस्ट करना ये इंपॉर्टेंट है। ये वाइसरॉय को असिस्ट नहीं करेंगे, नहीं करेंगे, ये ग, ये गलती आप मत करिएगा। ये असिस्ट करेंगे किनको, सेक्रेटरी ऑफ स्टेट को असिस्ट करेंगे काउंसिल ऑफ इंडियन इंडिया के मेंबर्स। ऑल राइट, देन ये एक एडवाइजरी बॉडी थी जो सिर्फ एडवाइस करेगी किसी भी इशू पे, कोई भी लॉ जो बनाने हैं उस पे ये सिर्फ एडवाइस करेगी। इनका इनके कोई भी एडवाइस जो भी ये बताएंगे, जो भी असिस्ट करेंगे, वो बाइंडिंग नहीं होगा किस पे, सेक्रेटरी ऑफ स्टेट पे। और ये जो काउंसिल ऑफ इंडिया है इसका चेयरमैन कौन होगा, इसका चेयरमैन सेक्रेटरी ऑफ स्टेट को बना दिया गया कि सेक्रेटरी ऑफ स्टेट जो भी होंगे वही इस काउंसिल ऑफ इंडिया के चेयरमैन भी होंगे। Then secretary of state in council बनाई गई, एक बॉडी कॉरपोरेट, जिसको कुछ पावर्स दिए गए कि इंडिया में वो किसी को भी हटा सकते हैं, लेकिन उनको सिर्फ हटाया जा सकता है इंग्लैंड के ब्रिटिश पार्लियामेंट के थ्रू।
All right, then comes कि ये जो एक्ट है ना, Government of India Act 1858, largely ये कन्फाइंड था सिर्फ इम्प्रूवमेंट, जो इंडियन एडमिनिस्ट्रेशन में जो लैक ऑफ ये लैक ऑफ एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर्स थे उसको सिर्फ करेक्ट करने की कोशिश की गई, उसको इम्प्रूवमेंट करने की कोशिश की गई इस एक्ट के थ्रू, ज़्यादा कुछ इसमें किया नहीं गया। ऑल राइट, और जो पावर ट्रांसफ़र था बस वो किया गया कि अब कंपनी से ट्रांसफ़र होकर पावर क्राउन को चली गई। It did not alter any substantial way of the system of government that prevailed in India. All right. Then next we will be discussing about the Indian Councils Acts of 1861, 1892 and 1909. So let's go to the next slide. तो 1857 के ग्रेट रिवोल्ट के बाद ब्रिटिश गवर्नमेंट को ऐसा लगता है कि अब हम इंडियंस को एक्सप्लॉइट करके यहाँ पे रूल नहीं कर सकते हैं। इस कारण से वो लोग क्या करते हैं कि अब इंडियंस को भी अपने साथ लॉ मेकिंग प्रोसेस में इन्वॉल्व करना चाहते हैं। इसके लिए उन्होंने Indian council act of 1861, 1892 और 1901 लेकर के आए। तो फर्स्ट उसमें से जो फर्स्ट एक्ट है Indian council act of 1861, ये अभी हम लोग देखेंगे। इसको कहा जाता है कि ये हमारे कॉन्स्टिट्यूशनल और पॉलिटिकल हिस्ट्री में, इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशनल और पॉलिटिकल हिस्ट्री में इंपॉर्टेंट लैंडमार्क है। ठीक है, इसके थ्रू रिप्रेजेंटेटिव इंस्टीट्यूशन की शुरुआत की गई जिसमें कि इंडियंस को भी इंक्लूड किया जाने किए जाने का प्रोविज़न रखा गया उनके लॉ मेकिंग प्रोसेस में। इस कारण से क्या होता है कि वाइसराय को एक पावर मिल जाती है कि वो कुछ इंडियंस को नॉमिनेट कर सकते हैं as a non official member. Alright, so इसके बाद क्या होता है कि उस वक्त में जो वाइसराय थे वो थे लॉर्ड कैनिंग। तो उन्होंने तीन लोगों को नॉमिनेट किया, बनारस के राजा और पटियाला के महाराजा एंड सर दिनकर राव। इन तीन लोगों को उन्होंने नॉमिनेट किया। इसके बाद इस एक्ट से डिसेंट्रलाइजेशन की शुरुआत होती है। सेंट्रलाइजिंग पॉलिसी 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट से शुरू हुई थी, जिसका क्लाइमैक्स हमको मिलता है 1833 में जाके। उसके बाद से जो ये act I Indian council act of 1861, यहाँ से डिसेंट्रलाइजिंग टेंडेंसी शुरू होती है, डिसेंट्रलाइजेशन शुरू होता है पावर्स का। और जो मद्रास और बॉम्बे की प्रेसिडेंसी की जो पावर्स छीन कर उनको सबॉर्डिनेट बना दिया गया था बंगाल के, उसको फिर से चेंज करके उनके पास वो पावर्स रिस्टोर कर दी जाती हैं कि आप अपना लेजिस्लेटिव पावर्स अपने पास उसको यूज़ कर सकते हैं। ठीक, उसके बाद क्या होता है कि ये तीन जगहों पे और भी तीन जगहों पे न्यू लेजिस्लेटिव काउंसिल बनती है। कहाँ कहाँ पे? Bengal, North Western provinces and Punjab. Then इस एक्ट के थ्रू पोर्टफोलियो सिस्टम को इंट्रोड्यूस किया जाता है। तो इसको एक्चुअली इंट्रोड्यूस किया गया था बाय लॉर्ड कैनिंग इन 1859। इसको यहाँ पे इस एक्ट के थ्रू जो है रिकॉग्निशन मिल जाती है। फिर पोर्टफोलियो सिस्टम क्या है कि जो वाइसरॉय काउंसिल के जो भी मेंबर्स होंगे उसमें से किसी एक मेंबर को कोई इंचार्ज बना दिया किसी एक डिपार्टमेंट का या एक से ज़्यादा डिपार्टमेंट का। लाइक अभी के कॉन्टेक्स्ट में हम लोग देखें तो जैसे किसी को कोई अगर पार्टी जीतती है और पावर में आती है तो वो अपने मिनिस्टर को पोर्टफोलियोज देते हैं। लाइक वन एजुकेशन मिनिस्टर बनेगा, कोई एग्रीकल्चर मिनिस्टर मिनिस्टर बनेगा। तो इसी तरह से पोर्टफोलियो सिस्टम की शुरुआत कहाँ से होती है? इंडियन काउंसिल एक्ट ऑफ 1861 से शुरुआत होती है, ठीक है। और वाइसरॉय को दिया गया ordinance making power. Ordinance making power दी जाती है इस एक्ट के थ्रू वाइसरॉय को। ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि अगर वाइसरॉय को लगे कि there is an emergency in India, British India, तो वो एक ऑर्डिनेंस निकाल सकते हैं और वो किसी लेजिस्लेटिव काउंसिल के पास नहीं जाएंगे इसको पूछने के लिए, और इस ऑर्डिनेंस की लाइफ सिक्स मंथ्स तक रहेगी। ये पावर दिया गया। तो इसको आप अभी के कॉन्टेक्स्ट में आप इसको रिलेट कर सकते हैं, अभी किसके पास ये पावर रहती है, कौन ऑर्डिनेंस ला सकते हैं और कितने समय तक वो वैलिड रहता है। इसको आप कमेंट में बताइएगा अभी कैसे कैसे ऑर्डिनेंस काम करता है, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे इंडियन काउंसिल एक्ट ऑफ 1892। तो इंडियन Councils Act 1892, इसमें कुछ बड़ी चेंजेस नहीं की गई। इसके थ्रू क्या किया गया, कुछ मेंबर्स को, नॉन ऑफिशियल मेंबर्स जो भी थे सेंट्रल लेजिस्लेटिव काउंसिल और प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल के, उनको इंक्रीज़ कर दिया गया, उस मेंबर्स के नंबर को इंक्रीज़ कर दिया गया। ऑल राइट, then जो लेजिस्लेटिव काउंसिल हैं उन, उनके कुछ फंक्शंस को इंक्रीज़ कर दिया गया, कुछ फंक्शंस को बढ़ा दिया गया और उनको दिया गया पावर बजट डिस्कस करने का, बजट डिस्कस करने का और उसके क्वेश्चंस को एड्रेस करने का to to the executive. All right, then क्या होता है, इससे पहले जो बजट का कॉन्सेप्ट है वो ब्रिटिश इंडिया में 1860 को ही इंट्रोड्यूस कर दिया गया था। ये याद रखिएगा, बजट सिस्टम जो इंडिया में इंट्रोड्यूस किया गया था ये 1860 में ही इंट्रोड्यूस कर दिया गया था। लेकिन यहाँ लेजिस्लेटिव काउंसिल के पास ये पावर दी गई कि अब आप इसको डिस्कस कर सकते हैं और इसके रिगार्डिंग क्वेश्चन कर सकते हैं आप एग्जीक्यूटिव को।
ऑल राइट, then इसमें और कुछ प्रोविजंस रखी गई, जैसे कि जो नॉमिनेशन होंगे नॉन ऑफिशियल मेंबर्स के, वो किनके किनके होंगे। तो सेंट्रल लेजिस्लेटिव काउंसिल में जो रिप्रेजेंटेशन होगा नॉन ऑफिशियल मेंबर्स का, वो प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल और बंगाल चैम्बर ऑफ कॉमर्स के रिकमेंडेशन पे होगा। बंगाल चैम्बर ऑफ कॉमर्स और प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल के रिकमेंडेशन पे होगा सेंट्रल लेजिस्लेटिव काउंसिल में जो भी नॉन ऑफिशियल मेंबर्स की नॉमिनेशन होगी। सेकेंड पॉइंट क्या था इसका कि जो प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल में नॉमिनेशन होगी, प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल में जो भी नॉमिनेशन होगी वो होगी बाय गवर्नर। उसमें भी वो रिकमेंडेशन आएगी कहाँ से, district board, zamindar, universities, municipalities etcetera, educational institutions, ऐसे जगहों से रिकमेंडेशन आएगी तो गवर्नर जो हैं वो प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल के लिए नॉन ऑफिशियल मेंबर को नॉमिनेट करेंगे। ये दो पॉइंट इसमें इंट्रोड्यूस कराया गया। तो इसमें क्या हमें एक सेंस मिलता है कि इलेक्शन का एक सेंस यहाँ से फील होता है, लेकिन ये वर्ड कहीं भी यूज़ नहीं किया गया इस एक्ट में, लेकिन इसको हम लोग फील कर सकते हैं, सेंस ऑफ इलेक्शन हम लोग फील कर सकते हैं इस एक्ट के आने के बाद, though it was not mentioned anywhere in the act. And the next point is limited और इनडायरेक्ट प्रोविजन रखा गया for the use of election for non official seats both in central and provincial legislative councils. Then हम लोग नेक्स्ट अब देखेंगे जो Indian Council Act 1909 आया, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, उससे कई बार क्वेश्चन आते हैं एग्जाम्स में, तो उसको अभी हम लोग डिस्कस करेंगे नेक्स्ट स्लाइड में। तो इंडियन एक्ट ऑफ 1909, Indian Council Act of 1909 आता है, जिसको कि हम बहुत ही पॉपुलर नेम से जानते हैं Morley Minto reforms. Morley secretary of state थे उस समय इंडिया के और लॉर्ड मिंटो वाइस रॉय थे इंडिया के। तो इस एक्ट को इस नाम से भी जाना जाता है। इस एक्ट में क्या होता है कि सेंट्रल लेजिस्लेटिव काउंसिल और प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल की एक मेंबर में नंबर ऑफ मेंबर्स को इंक्रीज़ किया जाता है। तो सेंट्रल लेजिस्लेटिव काउंसिल के मेंबर को 16 से बढ़ा के 60 कर दिया जाता है। इस एक्ट के थ्रू फर्स्ट टाइम इंडियंस को वाइसरॉय और गवर्नर के एग्जीक्यूटिव काउंसिल में एसोसिएट किया जाता है फॉर the first time. पहले ये जो भी इंडियन को एसोसिएट करते थे वो as a non official member associate किया जाता था, but this act, after this act उनको एग्जीक्यूटिव काउंसिल ऑफ वाइसरॉय और गवर्नर में एसोसिएट किया जाने किया जाने लगा, ये प्रोविजन लाया गया। और द फर्स्ट इंडियन जो थे, जो एग्जीक्यूटिव काउंसिल के मेंबर बने थे, वो थे Satyendra Prasad Sinha. As a law member वो इलेक्ट हुए थे।
देन इस एक्ट के थ्रू इंडिया में इंट्रोड्यूस किया गया for the first time communal representation for Muslims. Communal representation जो भी मुस्लिम्स की हुई वो इस एक्ट के थ्रू इंट्रोड्यूस की गई और उनके लिए सेपरेट इलेक्टोरेट बनाया गया। सेपरेट इलेक्टोरेट का मतलब कि जो भी मुस्लिम मेंबर्स इलेक्ट होंगे वो only by Muslim voters. All right, so इस इलेक्टोरेट के बनने के कारण ही लॉर्ड मिंटो को फादर ऑफ कम्युनल इलेक्टोरेट कहा जाने लगा। भारत में फादर ऑफ कम्युनल इलेक्टोरेट का दर्जा दिया गया किनको? लॉर्ड मिंटो को। नेक्स्ट हम लोग Government Of India Act 1919 देखेंगे। गवर्नमेंट, अब यहाँ पे इंडियन काउंसिल एक्ट एंड होती है, यहाँ से Government Of India Act 1990 1919 शुरू होगी और नेक्स्ट आएगा Simon Commission, then Government of India Act of 1935। तो पहले हम लोग देखेंगे Government of India Act of 1919। तो अब हम बात करेंगे Government of India Act 1919 की। उससे पहले क्या होता है कि ब्रिटिश गवर्नमेंट जो है वो डिक्लेयर करती है फॉर द फर्स्ट टाइम कि उनका ऑब्जेक्टिव जो है वो भारत में ग्रेजुअल इंट्रोड्यूस करना है, ग्रेजुअली इंट्रोड्यूस करना है एक रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट। तो उसके लिए उन्होंने Government of India Act 1919 को इनैक्ट किया, जो कि फोर्स में आया, जो कि लागू हुआ 1921 में। इस एक्ट को हम लोग मोंटेग्यू केम्सफोर्ड रिफॉर्म से भी जानते हैं। इसका दूसरा नाम मोंटेगू केम्सफोर्ड रिफॉर्म, इस नाम से भी इसको जाना जाता है। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है आपके एग्ज़ाम पर्पज़ के लिए। इस एक्ट के थ्रू क्या किया जाता है कि सेंट्रल और प्रोविंशियल सब्जेक्ट्स को अलग कर दिया जाता है। सेंट्रल सब्जेक्ट्स पे जो सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली है, काउंसिल है, वो लॉज बनाएंगी और प्रोविंशियल सब्जेक्ट पे प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल अपनी लॉज बनाएंगी। तो ये दोनों लिस्ट ऑफ सब्जेक्ट्स दोनों के लिए अलग कर दिए जाते हैं। तो इसको भी आप अभी के सिनारियो में, अभी हमारे पास तीन लिस्ट होती हैं, यूनियन लिस्ट, स्टेट लिस्ट और कंकरेंट लिस्ट। तो उस कंटेक्स्ट में आप इसको रिलेट कर सकते हैं कि देखिए उस वक्त भी इस तरह की प्रोविजंस लाई गई थी। तो कहीं ना कहीं हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है इन सभी चीज़ों से इंस्पायर्ड है थोड़ा बहुत। फिर क्या होता है कि प्रोविंशियल सब्जेक्ट्स को भी दो पार्ट में डिवाइड कर दिया जाता है, ट्रांसफर्ड और रिजर्व्ड। ट्रांसफर्ड पार्ट वो ट्रांसफर्ड वो सब्जेक्ट होते हैं जिस पे गवर्नर, गवर्नर जो है प्रोविंस के, वो लेजिस्लेटिव काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स, जो भी मिनिस्टर्स हैं लेजिस्लेटिव काउंसिल के, उनके साथ वो मिलकर इन सब्जेक्ट पे लॉज बनाएंगे गवर्नर। रिजर्व सब्जेक्ट क्या है कि वो गवर्नर सिर्फ अपने एग्जीक्यूटिव काउंसिल मेंबर्स के साथ मिलकर ही लॉज बना सकते हैं रिजर्व सब्जेक्ट्स पे, उसमें वो रिस्पॉन्सिबल नहीं होंगे लेजिस्लेटिव काउंसिल को। तो इस सिस्टम को हम लोग कहते हैं, ये एक डुअल स्कीम ऑफ गवर्नेंस था जिसको हम लोग कहते हैं dyarchy. Dyarchy system of governance इसी को कहा जाता है, जो कि लार्जली फेल हो गया, अनसक्सेसफुल रहा। ये एक्सपेरिमेंट अनसक्सेसफुल रहा है, इतने सारे सब्जेक्ट्स में बांटकर चीज़ों को कैरी आउट करना, ये ब्रिटिशर्स के लिए बहुत ही अनसक्सेसफुल रहा। All right, then for the first time bicameralism को इंट्रोड्यूस कर किया जाता है Government of India Act 1919 के थ्रू। बाईकैमरलिज्म का मतलब क्या होता है? दो हाउस, अपर हाउस और लोअर हाउस। अपर हाउस को कहा जाता था काउंसिल ऑफ स्टेट और लोअर हाउस को कहा जाता था legislative assembly in British India. तो बाईकैमरलिज्म का इंट्रोडक्शन होता है Government of India Act of 1919 से। और डायरेक्ट इलेक्शन, जो भी मेंबर इसके इलेक्ट होते हैं वो डायरेक्ट डायरेक्टली इलेक्ट किए जाते हैं। ऑल राइट, then इसके थ्रू एक प्रोविज़न रखा गया कि वो जो सिक्स जो एग्जीक्यूटिव काउंसिल होंगे, वाइसरॉय के एग्जीक्यूटिव काउंसिल होगी, उसमें जो सिक्स मेंबर्स होंगे उसमें out of six three persons, three members will be Indian, ये प्रोविज़न रखा गया। Then next क्या है कि नेक्स्ट क्या होता है कि कम्युनल रिप्रेजेंटेशन को इस एक्ट के थ्रू एक्सटेंड कर दिया गया और सेपरेट इलेक्टोरेट बनाई गई सिख्स के लिए, इंडियन क्रिश्चियंस के लिए, एंग्लो इंडियंस के लिए एंड यूरोपियंस के लिए। ये आपको याद रखना है, ये क्वेश्चन में आ सकता है किनके किनके लिए सेपरेट इलेक्टोरेट बनाया गया, Sikh, Indian Christians, Anglo Indians and Europeans के लिए। Then एक न्यू ऑफिस क्रिएट की की गई for the high commissioner for India in London, और इनको कुछ ऐसी पावर्स दी गई जो secretary of state in India के पास थी, वो कुछ पावर्स इनको दी गई, इनमें वेस्ट की गई। Then इस एक्ट के थ्रू प्रोविजन लाया गया इस के इस्टेब्लिश की जाए पब्लिक सर्विस कमीशन, और इनके रिकमेंडेशन पे ही 1926 में सेंट्रल पब्लिक सर्विस कमीशन का इस्टेब्लिशमेंट होता है। Then after this separate budget for centre and provinces का भी प्रोविज़न इसमें रखा गया कि अब से सेंटर का बजट वो अलग बनाएंगे और हर प्रोविंस अपनी एक अलग बजट बना सकती है, वो अपना बजट खुद बनाए और उसको इनैक्ट कर सकती है। Then Appointment of statutory statutory commission, ये भी इसके, इस एक्ट के थ्रू इंट्रोड्यूस किया गया। ये क्या था कि जो स्टैट्यूटरी कमीशन होगी वो इंक्वायर करेगी और रिपोर्ट बनाएगी इस पूरे एक्ट का जो भी इम्प्लीमेंटेशन किया गया है उस पर एक रिपोर्ट बनाएगी एनालाइज करके। इसके 10 साल, जो 10 साल तक ये काम किया गया, इसके थ्रू जो भी काम की गई उस पर एक रिपोर्ट बनाएगी कौन? स्टैट्यूटरी कमीशन जो कि अपॉइंट की गई। Then ये रिपोर्ट जो है वो फिर रिव्यू करेंगे और देखेंगे कि हमने क्या अचीव किया और क्या ये वर्थ है आगे या कोई अमेंडमेंट्स की ज़रूरत है या वो एक नई एक्ट लाने की, ओवरऑल एक नई एक्ट ही लाने की ज़रूरत पड़ेगी। ठीक है, तो आज के लिए बस इतना ही। नेक्स्ट क्लास में हम लोग Historical Background को कंप्लीट कर लेंगे। अगर आपको मेरा प्रयास अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक करें मेरे वीडियोस को और शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ। Thank you very much.